हिमाचल परदेश का मंडी जिला यह जिला जहां अपनी खूबसूरत पहाड़ी वाधियों से सबका मन मोहने की क्षमता रखता है वही यहां की भगौलिक कटिन परिस्थितियां सरकार द्वारा जन हित के लिए चिलाये जा रहे विभिन कारेक्रमों के सफल संचालन के लिए एक बड़ी जिनौती रहती है इन ही जिनौतियों का बखूबी सामना करते हुए DRDA मंडी त्वारा जीले के दस विकास खंडों के माधिम से प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट जरूरत मंद परिवारों के लिए आवास त्यार करवाए गए हैं और कुछ कार्य अभी प्रक्ति पर हैं योजना के तहट मंडी जीले को वर्ष 2016 वर 17 में ग्रामेन विकास विभाग द्वारा कुल 165 खरों के निर्मान का लक्ष प्राप्त हुआ है जिसमें अप्रेल 2016 से दिसंबर 2017 तक 132 ग्रीह पूरण किये गए हैं इन मकानों में अभी तक लगबग 1.86 लाख रुपए खर्च किये जा चुगे हैं प्रतेक लाभार्थी को 1.30,000 रुपए की धनराशी ग्रीह निर्मान के लिए प्रदान की गई है लेकिन इसके साथ ही साथ संपूर्ण सच्था अभियान के तहट 12,000 रुपए की अतिरिक धनराशी सचालियों के निर्मान के लिए दी गई जबकि मन रेगा में 95 दिनों की दिहाडी का भी प्रावधान इसमें किया गया है योजना के तहट बनी आवासों में बिजली, पानी वो अन्य मूल फूत सुविधाएं भी अन्य विभागों के सहयों करके पहुंचाई गई है मंडी जिले में आज वे परिवार जो समाजिक और आर्थिक रूप से कमजोर थे अब खुश हैं क्योंकि उन्हें प्रधान मंत्री ग्रामीन आवास योजना के तहट अब सिर्चुपाने के लिए एक अदद छट मुहिया हो गई है मिसाल के तौर पर हम बल विकास खंड के बुशहर गाओं की सुनीता देवी की बात करते हैं सुनीता देवी की व्यथा कथा सरकार द्वारा शुरू की गए इस योजना की सरसक्ता को सित करती है सुनीता देवी के लिए प्रधान मंत्री आवाज योजना किसी वर्दान से कम नहीं है जब वह मुस्दिप्तों से पूरी तरह घीर गई थी पती उसका साथ छोड़ कर घर से चला गया था जब उसके एक कमरे वाला चत भरी बरसात में टपकने लगता तब सुनीता वा उसके बड़े हो रहे बच्चे यह देखकर मन ही मन मसोस कर रह जाते इसी कमरे में सुनीता रिसोई भी बनाती उसी में सोना भी होता उसके बाद बाहर चले गए फिर बाहर से कम में आते थे गरो में असे भी नहीं कुछ भी नहीं था ऐसी स्थिती में पंचायत से उसे परधान मंतरी आवास योजना का पता चला सुनीता देवी BPL परिवार से संबंदित है और सामाजिक आर्थिक एवं जाती गर्णा की अनुसार प्रधान मंतरी आवास योजना में पात्र है आज योजना के तहत उसके पास तीन कमरों का पक्का मकान बन कर त्यार हो गया है उसका कहना है कि योजना के तहत हलांकि उसे एक लाग तीस हजार रुपए की ही राशी मिली है लेकिन अगर यहाँ राशी नहीं मिलती तो वह कभी भी पक्का घर नहीं बना सकती माईके वालों के साथ ही साथ लोगों ने भी उसको घर बनाने के लिए मदद की और खुद भी उसने घर बनाने के लिए मजदूरी की आज वह खुश है हालांकि पुराने दिनों की याद करते हुए उसकी आँखों में आंसु आज भी चलक जाते हैं तुरिए पूरी अपने अभूद दीखी सर एक वी दिन में सिर्फ मिस्त्रील को था जैसे विए उनके से ट्रैनिक भी करवाने थी जैसे करवाने थी जैसे कुछ भी नहीं हो सकता था तो चलो एड़ा सरकान थोड़ी आलप की तो हमारी थोड़ी मामें आसला बादा थोड़ा तो आपने देखा कि सुनेता देवी के लिए परधान मंतरी आवास योजना किस तरह वर्दान साबित हुई है अब ये देखिए इसी विकास खन के मतलिहट पंचायत की दुर्गा देवी की कहानी दुर्गा देवी आज वृधा वस्था में है घर में उसकी बेटे की शादी हो जाने के बाद वह एकाकी जीवन जी रही है मिटी के बने पुराने घर की छट कभी भी टपक पड़ती ऐसे में छट से तो पाने टपकता ही लेकिन आँख से टपकते आंसु भी गरीवी पर मजबूरी की दास्ता ब्यान करते ऐसी स्थिती में उसके घर्व आंख से टपकते पानी को रोकने में परधान मंतरी आवास योजना निभूमी का निभाई आज बुजुर्ग दुर्गा देवी को पक्का मकान नसीब हो गया है इस योजना के लिए अब वह सरकार का धन्यावाद करती है अब आज आज बुजुर्गा देविव दिए परधा हुए थी ना था ना था अंतर बुच्छ भी चोड़ा हुआ था वित्र वी तरह केते खालाना ज़े फिर बांदे थे था ले ज़े चोड़ा हुआ था अब तो फिरी का ड़टा है अब पहाडों पर बसने वाले लोगों के दुख दर्द की कहानी तब और अधिक मुकर हो जाती है जब भगौलिक परस्थितियों से जूजने का उनका जज़बा सामनी होता है पहाडी पर घर बनाना असान नहीं इसी कठिनाई का सामना सदर विकास खंड के गुम्मत राम को करना पड़ रहा था गुम्मत का घर उस पहाडी पर बना है जहां सडक नहीं है हम जैसे लोगों को तो फैदल चल कर पहुँचना ही मुश्किलों से भरा है ऐसी पहाडे पर पक्का मकान बनाना और भी महंगा यह मकान गुम्मत राम नहीं बना पाता अगर परधान मंतरी आवास योजन के तहत उसे आर्थिक सहायता नहीं मिलती आज गुम्मत राम खुश है कि उसके नसीर में भी पक्का मकान है इसी तरह प्रधान मंत्री ग्रामीन आवास योजना के हर एक लावार्थी के दुख और दर्ड की अपनी दास्ता रही है जिसे योजना के तहट एक पक्की छट के सुख के रूप में तबदील किया गया है जब चाँ ज aún के सब्टा रही है कर दो